Hey guys, I am Kirti Sharma and welcome back to my channel Health Maange More. मेरी आज की सुपर हेल्दी रेसिपी है homemade muesli, जिसे आप घर में अपनी पसंद के सीड्स और ड्राई फ्रूट्स के साथ आसानी से बना सकते हैं। ये nutritious recipe weight loss में हेल्प करती है। तो इसको हम घर में दो तरीके से बना सकते हैं। फर्स्ट मेथड में इसे हम अवन में बनाएंगे। इसको बनाने के लिए यहाँ एक बाउल लेते हैं और उसमें लेते हैं वन कप रोल्ड Oats, जो क्विक Oats से थोड़े डिफरेंट होते हैं, और इसमें डालेंगे अंजीर और बादाम एक एक टेबल स्पून छोटे टुकड़ों में कटे हुए, और cranberries, sunflower pumpkin seeds, walnuts one tablespoon, किशमिश भी वन टेबल स्पून, सूखा नारियल वन टेबल स्पून, सिसमम सीड्स या तिल वन टेबल स्पून, अलसी या फ्लैक्स सीड भी one tablespoon and one fourth cup लिया है गुड़ या जैगरी पाउडर, हाफ टी स्पून दालचीनी और चुटकी भर नमक जो इसके फ्लेवर्स को बढ़ाता है। वन टेबल स्पून हनी लिया है और one tablespoon melted butter, इसकी जगह देसी घी भी ले सकते हैं। और बटर और हनी की मॉइस्चर के कारण सभी चीज़ें आसानी से कोट हो जाती हैं। और इसे हम एक बेकिंग ट्रे में, जिसमें पार्चमेंट पेपर लगा है, ट्रांसफ़र करेंगे। अगर आप इसे मीठा नहीं बनाना चाहते हैं तो जैगरी पाउडर जो हमने वन फोर्थ कप लिया है उसे स्किप कर दें और इसे हम बेक करेंगे 160 डिग्री पर 20 से 25 मिनट के लिए, जब तक कि अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता है। लेकिन बीच में एक से दो बार इसे हिलाते रहें ताकि ये नीचे से जले नहीं। 20-25 मिनट के बाद सभी ड्राई फ्रूट्स क्रिस्प हो गए हैं, Oats लाइट ब्राउन हो गया है और ये muesli तैयार हो गई है। इसे एक ग्लास कंटेनर में फिल कर देते हैं। महीनों तक चलने वाली ये muesli घर में बनाने से बहुत सस्ती भी पड़ती है और इसमें आप अपने पसंद के फ्लेवर्स और ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं। सेकंड मेथड में हम गैस स्टोव पर बनाएंगे। यहाँ पर हमने एक पैन में डेढ़ कप रोल्ड Oats या ओल्ड फैशन्ड Oats लिए हैं। ये लेस प्रोसेस्ड होते हैं, इसे आप ऑनलाइन आसानी से मंगा सकते हैं। लो फ्लेम पर हिलाते हुए लाइट ब्राउन होने तक इन्हें हमें रोस्ट करना है। देखिए इनका कलर चेंज हो गया है। अब इन्हें हम एक ग्लास बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसी पैन में हम रोस्ट करेंगे ड्राई फ्रूट्स। पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स आप ले सकते हैं। यहाँ मैंने एक टेबल स्पून लिया है वॉलनट और उतने ही लिए हैं बादाम, और इन्हें लो फ्लेम तक भून रहे हैं। उसके बाद इसमें हम डालेंगे डेढ़ टेबल स्पून अलसी, सनफ्लावर और पंपकिन सीड एक एक टेबल स्पून, तिल भी एक चम्मच बड़ा चम्मच लिया है। सभी ड्राई फ्रूट्स और nuts को जब हम रोस्ट करते हैं तो उनका मॉइस्चर ख़त्म हो जाता है, वो क्रिस्प हो जाते हैं और उनका टेस्ट बढ़ जाता है, साथ ही शेल्फ लाइफ भी बढ़ जाती है। एक टेबल स्पून कोकोनट फ्लेक्स लिए हैं। आप अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स की मात्रा घटा या बढ़ा सकते हैं। जो भी ड्राई फ्रूट्स आपको ज़्यादा पसंद है वो आप इसमें ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। काजू और पिस्ता भी आप इसमें डाल सकते हैं।
आप सॉफ्ट ड्राई फ्रूट्स डालेंगे जैसे किशमिश, अंजीर और क्रैनबेरीज, ये सभी एक एक टेबल स्पून हैं और इन्हें केवल एक दो मिनट तक हम रोस्ट करेंगे और सभी ड्राई फ्रूट्स को अब ट्रांसफ़र हम कर देते हैं ग्लास बाउल में जिसमें पहले से Oats रखे हैं। अब इसी पैन में हम बटर को मेल्ट करेंगे और उसमें वन फोर्थ कप जैगरी या गुड़ डालेंगे। इसकी जगह आप ब्राउन शुगर भी ले सकते हैं और अगर आपको मीठा नहीं बनाना है तो आप इस स्टेप को स्किप कर सकते हैं और चाहें तो केवल वन टेबल स्पून इसमें हनी डाल के भी इसे मिक्स कर सकते हैं। तो ये जैगरी यहाँ पर मेल्ट हो गया है। गुड़ को अब इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हाफ टी स्पून मैंने डाला है दालचीनी, जो हमारी मेटाबॉलिक रेट को बढ़ाता है, और हाफ टी स्पून यहाँ पे लिया है वनीला एसेंस फ्लेवरिंग के लिए। सभी चीज़ों को प्रॉपरली मिक्स कर लेते हैं। कढ़ाई में बनी हुई ये मूसली भी उतनी ही क्रिस्प और टेस्टी होती है जितनी कि जो हम ओवन में बनाते हैं। इसे भी आप एक ग्लास कंटेनर में फिल कर लें और ब्रेकफास्ट में इंजॉय करें। तो ब्रेकफास्ट में इसे हम कर्ड या मिल्क के साथ सर्व कर सकते हैं और साथ ही आप फ्रेश फ्रूट भी इसमें ऐड कर सकते हैं। एक बाउल में तीन टेबल स्पून हमने लिए हैं muesli और उसमें फ्रेश कर्ड हम लेते हैं और कोई भी सीजनल फ्रूट्स आप ले सकते हैं। यहाँ मैंने लिए हैं एप्पल, साथ ही थोड़े अनार के दाने जो इसको कलर भी देते हैं और इसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू को भी बढ़ाते हैं। इसे हॉट या कोल्ड मिल्क के साथ भी आप ले सकते हैं। ये ल्यूक वार्म मिल्क यहाँ मैंने लिया है और साथ में फ्रूट में लिया है मैंने बनाना। तो ये कंप्लीट ब्रेकफास्ट है जो फुल ऑफ न्यूट्रिएंट है, बहुत सारा फाइबर है इसमें, बहुत सारे विटामिन्स और मिनरल्स हैं, ओमेगा थ्री फैटी एसिड है। ये रेसिपी बहुत ही न्यूट्रिशनल है और वेट लॉस में बहुत मदद करती है। तो इस हेल्दी रेसिपी को आप ट्राई करें।